तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं सैमसंग के मोबाइल में एक कमाल की सेटिंग होती है, बोल सकते हैं कमाल का फीचर होता है जो कि प्री इंस्टॉल होता है सैमसंग के हर मोबाइल में, जो कि बहुत काम होता है कॉल के लिए, बहुत ही काम काम के लिए फीचर होता है कॉल के लिए। दोस्तों जब भी आपके पास कोई अनवांटेड कॉल आता है या फिर बोल सकते हैं कोई भी फर्जी कॉल आता है तो आपको पहले ही सैमसंग के मोबाइल पे आपको डिटेक्ट कर देगा। अगर आप उस फीचर को ऑन करके रखेंगे तो उस फीचर का नाम है दोस्तों caller ID and spam protection. ये लाइक एक ट्रू कॉलर की तरह होता है ऑप्शन, या बोल सकते हैं ट्रू कॉलर की तरह ये फीचर होता है। इसमें क्या होता है, अगर आप इसको एक्टिवेट करके रखेंगे तो अगर मान लो आपके पास कोई स्पैम कॉल आता है तो ये आपको एक नोटिफिकेशन कर देगा, रेड कलर की एक स्क्रीन आएगी और उस पर लिखा होगा this call is spam, ये आपको नोटिफिकेशन कर देगा। हो सकता है कि और कोई आपके पास कोई नॉर्मल कॉल आता है तो उनकी आपको फ़ोटो भी आ जाए और उनकी नाम आ जाए। तो ये जो ऑप्शन होता है, जो फोटो और नाम वाला, ये सैमसंग के, मान लीजिए मेरे पास सैमसंग का मोबाइल है और मैंने अपने रजिस्टर्ड कर रखा है caller id spam protection पे और मैंने अपनी डिटेल को शेयर कर रखा है, और अगर मैं आपको कॉल लगाऊंगा, आपके पास सैमसंग का मोबाइल है और आपने उस फीचर को ऑन करके रखा है तो आपके पास मेरी डिटेल पूरी आ जाएगी, लाइक नाम, मेरी फ़ोन नंबर और मेरी फ़ोटो जो भी मैंने वहाँ सेट करके रखा होगा पूरा आपको वहाँ दिखेगा, लाइक अ ट्रू कॉलर। तो आगे आज चलते हैं दोस्तों, ये फीचर कहाँ मिलेगा, कैसे एक्टिवेट करना और कैसे यूज़ करेंगे, तो एक एक चीज़ बताने वाला हूँ डिटेल में, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको आगे बताने वाला हूँ कॉलर आईडी और स्नैप प्रोटेक्शन के बारे में। तो पहले मैं आपको एक चीज़ डेमो बताया था जो कि मैंने यूज़ करा था और मेरे पास कोई कॉल आया तो वहाँ पर मुझे अलर्ट आया था स्पैम प्रोटेक्शन का। तो उसके लिए मैं चलता हूँ आपको कॉल हिस्ट्री पे। जैसे ही आप कॉल हिस्ट्री पे जाएंगे तो दोस्तों ये आपको एक नंबर दिख रहा होगा, यहाँ पर आप देख रहे होंगे अटेंशन सेट साइट बना हुआ है और नीचे वहाँ पर लिखा हुआ है सस्पेक्टेड स्पैम कॉल। तो ये मुझे सैमसंग की तरफ से ही दिखाया था और नीचे की आप तरफ देखेंगे, यहाँ पर आपको थोड़ा सा मैं इसको ब्लर आ रहा होगा, उसको थोड़ा सही कर दूँ। आप यहाँ पर देखेंगे इसको लिखा हुआ है, एक मिनट, यहाँ पर आप देखेंगे व्यू ऑन हिया, ये आपको दिख रहा होगा साइड में। तो व्यू ऑन हिया की तरफ से ये मुझे अपडेट आया है कि ये जो कॉल आया था सस्पेक्टेड स्पैम कॉल थे। तो ये मेरे पास जितने भी स्पैम कॉल आए होंगे आप देख रहे होंगे यहाँ पर नीचे सब पे मुझे ऐसा अलर्ट लिखा हुआ है स्मार्ट कलेक्टर, और नीचे आपको यहाँ पर दिख भी रहा होगा नंबर के बगल में स्मार्ट, मतलब ये वहाँ पर सैमसंग ने ही इसको डिटेक्ट करा है। और ये बहुत सारे मेरे पास कॉल आए थे, तो अधिकतर सब में मुझे सस्पेक्टेड कॉल का आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ है। तो ये ऐसे वर्क करता है दोस्तों। तो इसको इनेबल करने के लिए आपको देख रहे हैं आप कितने सारे मेरे पास कॉल्स आ गए, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। और आपको इसको इनेबल करने के लिए दोस्तों करना क्या होगा, आपको जाना है यहाँ पर थ्री डॉट में। यहाँ थ्री डॉट में जाएंगे तो आपको यहाँ जाना है मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ सेकंड नंबर पे आप देख रहे होंगे आपको ऑप्शन मिल रहा है caller ID and spam protection का। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट तो ऑन रहता है, बट अगर आपका इसको ऑफ है तो आपको कर लेना है इसको ऑन। ऑन करने के बाद जैसे ही आप इसके अंदर जाएंगे, क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे हैं लिखा भी हुआ है use here to identify snap and scan caller, you will also see the names and profile picture of caller are not in your contact. जैसा कि मैंने दोस्तों ये बताया, अगर मेरे पास सैमसंग का मोबाइल है, अगर मैंने उसको ऑन कर दिया है अब शेयर नंबर एंड नेम का, तो मैं अगर सैमसंग के यूज़र को कॉल लगाऊंगा और उन्होंने इस चीज़ को एक्टिव करके रखा होगा तो उसके बाद मेरा नाम सेव हो ना हो तो भी उसके पास मेरा नाम सेव दिखेगा। तो ये ऐसे वर्क करता है दोस्तों, बहुत ही कमाल का फीचर है। अगर आप इसको ऑन करके रखेंगे तो आपको डेफिनेटली इससे बहुत फ़ायदा होगा। जितने भी आपके पास फ्रॉड कॉल आते हैं या बोल सकते हैं अनवांटेड कॉल आते हैं तो आपको पहले ही डिटेक्ट कर देगा। और अगर कोई सैमसंग यूज़र आपको कॉल करेगा तो आपको उसका नाम पहले ही पता लग जाएगा और उनकी प्रोफाइल पिक्स भी आपको दिख जाएगी। तो सिंपली आपको इसको ऑन कर लेना है। अगर आपको इसको यूज़ नहीं करना तो आप चाहें तो यहाँ से स्टॉप यूजिंग this service कर सकते हैं। ऊपर लिखा भी हुआ है, आप देख रहे होंगे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पर लिखा भी हुआ है स्टॉप यूजिंग this service. अगर आप इसको लेना नहीं चाहते और अगर आप अपना नंबर भी शेयर नहीं करना चाहते कि अगर आप किसी सैमसंग यूज़र को भी कॉल लगाएं तो आपकी डिटेल शेयर ना हो, तो आप यहाँ से इसको हटा सकते हैं। ये जो कि मैंने बाय डिफ़ॉल्ट हटा के रखा था, आप चाहें तो उसको भी हटा सकते हैं और चाहें तो इनेबल भी कर सकते हैं दोस्तों। यह है बहुत ही कमाल का फीचर दोस्तों। मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करें, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई ज़रूर करूँगा दोस्तों। और हो सके तो मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं दोस्तों तो प्लीज़ Subscribe का बटन दबाना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।